The picture has an area of 80 square centimetres. तो यहाँ पर एक पिक्चर दे रखी है। ये पिक्चर है एक कूल से जिराफ की जो कि गाने सुन रहा है। इस पिक्चर का कुल area 80 स्क्वायर सेंटीमीटर्स के बराबर है। What is the width of the rectangular picture? तो हमें पता लगाना है कि इस रेक्टेंगुलर पिक्चर की, ये जो पिक्चर है ये एक rectangle के शेप में है, इसकी विड्थ कितनी होगी। तो हमें यहाँ पर क्या-क्या दे रखा है पहले चलिए ये देख लेते हैं। तो हमें पता है कि इस पिक्चर का area कितना है, तो इसका area है 80 स्क्वायर सेंटीमीटर्स और हमें ये भी पता है कि इस पिक्चर की जो लेंथ है, यहाँ पर हमें लेंथ दे रखी है इसकी 10 सेंटीमीटर्स और हमें इसकी विड्थ का पता लगाना है। तो हमें एक चीज़ तो पता है कि एक rectangle का जो area होता है वो उसकी लेंथ टाइम्स उसकी विड्थ होता है। तो हम कह सकते हैं कि यहाँ पर जो area है इस रेक्टेंगुलर पिक्चर का, ये बराबर होगा इस रेक्टेंगुलर पिक्चर की लेंथ टाइम्स इसके ब्रेथ के। हम विड्थ को अक्सर कई बार ब्रेथ भी कहते हैं, तो आप इसे विड्थ कह लीजिए या फिर इसे आप ब्रेथ कह लीजिए। तो हमारा जो area होता है किसी भी rectangle का, ये इसकी लेंथ टाइम्स विड्थ के बराबर होता है और विड्थ का हमें पता लगाना है। यहाँ पे हमें पता है कि जो area है ये बराबर है 80 स्क्वायर सेंटीमीटर्स के। मैं अभी यूनिट्स नहीं लिख रही हूँ यहाँ पे। तो ये area बराबर है लेंथ जो कि 10 सेंटीमीटर है, 10 टाइम्स हमें यहाँ पर अपनी विड्थ का पता लगाना है। तो अगर हम यहाँ पता लगा लेते हैं कि 10 टाइम्स कितना 80 के बराबर होता है, तो वो जो वैल्यू है हमारी, वो हमारी विड्थ हो जानी चाहिए। और हमें पता है कि 10 टाइम्स 8, 10 टाइम्स 8 होता है 80 के बराबर। तो अगर हमारी लेंथ 10 सेंटीमीटर्स के बराबर है और area 80 सेंटीमीटर्स के बराबर है, तो हमारी विड्थ 8 सेंटीमीटर्स के बराबर होनी चाहिए। तो जो हमारी विड्थ होगी इस रेक्टेंगुलर पिक्चर की, ये बराबर होगी 8 सेंटीमीटर के, और 8 सेंटीमीटर टाइम्स 10 सेंटीमीटर्स ये 80 स्क्वायर सेंटीमीटर्स के ही बराबर होता है। तो चलिए एक सवाल और बनाते हैं इसी तरीके से। A rectangle has an area of 24 square meters. तो हमें दे रखा है कि एक rectangle का जो area है ये 24 स्क्वायर मीटर्स के बराबर है। The breadth of the rectangle is 4 meters. तो हमें rectangle की ब्रेथ या फिर विड्थ दे रखी है और ये बराबर है 4 मीटर्स के। हमें पता लगाना है what is the length of the rectangle. हमें उस rectangle की लेंथ का पता लगाना है। हालांकि हमें यहाँ पर कोई पिक्चर नहीं दी हुई है rectangle की, लेकिन मुझे लगता है कि जितनी इंफॉर्मेशन हमें यहाँ दी हुई है उस rectangle के बारे में, ये काफ़ी है उस rectangle की लेंथ का पता लगाने के लिए। हम जानते हैं कि किसी भी rectangle का जो area होता है किसी भी rectangle का area ये बराबर होता है इसकी लेंथ टाइम्स विड्थ या फिर ब्रेथ के। हम कह सकते हैं कि area बराबर है लेंथ टाइम्स ब्रेथ के। और यहाँ पर हमें मालूम है कि जो area है हमारे इस rectangle का, ये बराबर है 24 square मीटर्स के। और ये हमें मिलता है अगर हम मल्टीप्लाई कर देते हैं अपनी लेंथ को, जिसके बारे में अभी हम कुछ नहीं जानते, और अगर हम लेंथ मल्टीप्लाई कर देते हैं अपनी ब्रेथ से, और हमारी ब्रेथ दे रखी है ये बराबर है 4 मीटर्स के। तो यहाँ पर अब सवाल ये है कि हमें 4 में क्या मल्टीप्लाई करना चाहिए कि हमें 24 मिल जाए। हम जानते हैं कि 6 टाइम्स 4, 6 टाइम्स 4 होता है 24 के बराबर। यानी कि अगर किसी rectangle का area 24 है और उसकी ब्रेथ या फिर उसकी विड्थ अगर 4 मीटर्स के बराबर है तो उसकी लेंथ 6 मीटर्स के बराबर होनी चाहिए। 6 मीटर्स टाइम्स 4 मीटर्स ये 24 square मीटर्स के बराबर होता है। तो हमारे इस rectangle की लेंथ ये बराबर है 6 मीटर्स के।